ओम नमः शिवाय, ओम गौरी शंकराय नमः, ओम उमा महेश्वराय नमः। जय माता दी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, आज इकतीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस है, वर्ष का अंतिम दिन और साल दो हज़ार इक्कीस का अंतिम Pradosh व्रत भी है। Pradosh का व्रत जो कि भगवान भोलेनाथ की कृपा पाने के लिए अत्यंत ही श्रेष्ठ व्रत माना जाता है। आज के दिन अगर आप किसी भी कामना से भगवान भोलेनाथ के निमित्त व्रत धारण करते हैं, पूजा आराधना करते हैं और प्रदोष काल में विशेष रूप से शाम के समय, संध्या काल का समय जो प्रदोष काल कहलाता है, उस समय में अगर भगवान शिव माता पार्वती की विधि विधान से पूजा आराधना की जाए तो मन की समस्त इच्छाएं पूर्ण होती हैं। Pradosh का व्रत विशेषकर संतान प्राप्ति के लिए रखा जाता है। संतान प्राप्ति के लिए शास्त्रों के अनुसार Pradosh का व्रत सर्वश्रेष्ठ व्रत माना जाता है। लेकिन अगर आपकी कोई और भी विशेष मनोकामना है, जैसे कि मनचाहा जीवन साथी चाहते हैं, विवाह में बहुत अधिक देरी हो रही हो, मानसिक रूप से बहुत अधिक परेशान हो, कर्ज में घिरे हो, धन का अभाव हो, स्वास्थ्य में परेशानी आ रही हो या जन्म कुंडली के किसी ग्रह दोष की वजह से जीवन में परेशानियां बनी हुई हो, आप अगर Pradosh का व्रत धारण करते हैं, भगवान शिव माता पार्वती की पूजा आराधना करते हैं, तो इससे आपके जीवन की समस्त समस्याओं का समाधान मिल जाता है। और अगर आप व्रत धारण नहीं भी कर पाते हैं, मान लीजिए किसी भी कारणवश आपने व्रत नहीं किया है, लेकिन फिर भी अगर आप प्रदोष काल में यानी शाम के समय में भगवान शिव माता पार्वती की पूजा आराधना करते हैं तो मात्र पूजा करने से भी आज के दिन आपकी समस्त मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। क्योंकि शास्त्रों के अनुसार Pradosh व्रत के दिन प्रदोष काल में भगवान शिव माता पार्वती की पूजा करने से समस्त प्रकार के पापों का निवारण हो जाता है। क्योंकि शास्त्रों के अनुसार Pradosh व्रत के दिन प्रदोष काल में भगवान भोलेनाथ साक्षात रूप से शिवलिंग में विराजमान होते हैं और जब हम इनकी पूजा आराधना आज के दिन करते हैं, विशेष रूप से उनकी पूजा कोई ऐसी मनोकामना के लिए करते हैं जो कि चाहते हैं कि बहुत शीघ्र पूर्ण हो, तो वो मनोकामना बहुत शीघ्र पूर्ण होती है। तो आप व्रत करें या ना करें, भगवान भोलेनाथ की पूजा आज आपको जरूर करनी चाहिए। आज के दिन व्रत है Pradosh का, तो शुक्रवार के दिन जब भी Pradosh का व्रत होता है इसे शुक्र Pradosh कहा जाता है। और शुक्र Pradosh समस्त प्रकार के सुखों की प्राप्ति कराने वाला Pradosh व्रत होता है। अगर आपके जीवन में किसी भी प्रकार की परेशानी हो, धन संबंधी परेशानी हो, आपके जीवन में प्रेम की कमी हो, आकर्षण में वृद्धि चाहते हैं, रूप और सौंदर्य में वृद्धि चाहते हैं, मनचाहा जीवन साथी चाहते हैं, अपार धन संपदा चाहते हैं, चाहते हैं कि बड़ा घर हो, बड़ी गाड़ी हो, बड़ा बंगला हो, इस तरह की आपकी मनोकामना हो, चाहते हैं दाम्पत्य जीवन में हमेशा प्रेम बना रहे, पति पत्नी में रिश्ते हमेशा मधुर हों, तो आज के दिन प्रदोष काल में भगवान भोलेनाथ की आराधना जरूर कीजिए। क्योंकि आज का जो Pradosh व्रत है बहुत ही श्रेष्ठ Pradosh माना जाता है, समस्त प्रकार की इच्छाओं को पूर्ण करने वाला Pradosh व्रत होता है ये। तो आज की वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ कुछ बहुत ही अचूक उपाय जो कि शुक्र Pradosh के दिन शाम के समय यानी कि प्रदोष काल में अगर आप करते हैं, शीघ्र ही आपके मन की जो भी कामना हो वो पूर्ण होगी। तो वीडियो को पूरा जरूर देखिए। प्रदोष काल पूजा के शुभ मुहूर्त के बारे में भी बात करेंगे और इन सभी उपायों के बारे में भी बात करेंगे। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव ज़रूर लिखें। और हाँ, आपके लाइक, आपके कमेंट्स मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है लाइक करना ना भूलें और माता रानी के नाम का जयकारा भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लगाएं। अपना कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएगी। बात करें प्रदोष व्रत की, तो त्रयोदशी तिथि का प्रारंभ हो रहा है इकतीस दिसंबर को प्रातःकाल दस बजकर चालीस मिनट से और त्रयोदशी तिथि समाप्त होगी एक जनवरी को प्रातःकाल सात बजकर सत्रह मिनट पर। Pradosh के व्रत में प्रदोष काल का यानी संध्या काल की पूजा का विशेष महत्व होता है, इसलिए Pradosh का व्रत इकतीस दिसंबर यानी कि शुक्रवार के दिन धारण किया जाएगा। और प्रदोष काल पूजा का जो सबसे शुभ मुहूर्त है शाम पाँच बजकर पैंतीस मिनट से रात्रि आठ बजकर उन्नीस मिनट तक। तो इस समय में आपको पूजा आराधना करनी है भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती की। आज के दिन कौन से विशेष उपाय करें जिससे कि मन की समस्त इच्छाएं पूर्ण हो। देखिए, अगर आपके विवाह में बहुत अधिक देरी हो रही है, बहुत अधिक विलंब हो रहा है, आपके विवाह में उम्र अधिक हो गई है, तो आज के दिन प्रदोष काल में भगवान भोलेनाथ की विधि विधान से पूजा आराधना करें। शाम के समय पीले वस्त्र धारण करके भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती की पूजा आपको करनी चाहिए। पीले पुष्प उन्हें अर्पित करने चाहिए, धूप दीप नैवेद्य अर्पित करें, बिल्वपत्र जरूर अर्पित करें। देखिए, एक भी बिल्वपत्र मिल जाता है तो जरूर भगवान भोलेनाथ पर अर्पित करना चाहिए। अगर आपको एक भी बिल्वपत्र नहीं मिलता है तो ऐसे में ध्यान रखें, या तो आंकड़े के पुष्प, भांग, धतूरा, किसी भी चीज़ की उपलब्धता जरूर होनी चाहिए जो कि भगवान भोलेनाथ को प्रिय वस्तुएं हैं। इसके साथ ही पीले पुष्प आप अर्पित कर सकते हैं। अगर संभव हो तो कनेर के पीले पुष्प अर्पित करें, नहीं उपलब्ध हो तो कोई भी पीला पुष्प भगवान भोलेनाथ पर आज अर्पित अर्पित करें। इसके साथ ही माता पार्वती की विधि विधान से पूजा आराधना करें तो इससे आपके विवाह में आ रही समस्त बाधाएं दूर होती है, योग्य और उत्तम जीवन साथी की प्राप्ति होती है। और दाम्पत्य जीवन में बहुत अधिक कलह क्लेश रहता है, पति पत्नी के रिश्ते मधुर नहीं है, तो ऐसे में आज के दिन भगवान भोलेनाथ की पूजा में ग्यारह गुलाब के फूलों की माला बनाकर अर्पित करनी चाहिए और माता पार्वती को सुहाग की सामग्री अर्पित करें, माता पार्वती को लाल पुष्प अर्पित करें। इससे आपका दाम्पत्य जीवन मधुर होता है। पति पत्नी के रिश्तों में कितनी भी खटास हो, इस उपाय को करने से अवश्य ही दूर होती है। तो संभव हो तो पति पत्नी दोनों मिलकर आज पूजा करें प्रदोष काल में, नहीं तो कोई भी जो भी कर सकता है पूजा पति या पत्नी में से, आज के दिन आपको अपने विवाह के रिश्ते को मधुर बनाने के लिए इस उपाय को जरूर करना चाहिए। संतान प्राप्ति के लिए आज के दिन शाम के समय गाय का शुद्ध घी भगवान भोलेनाथ पर अर्पित करें, सफेद पुष्पों से भगवान भोलेनाथ की पूजा करें और संभव हो, उपलब्ध हो आपके पास तो एक सौ आठ आंकड़े के पुष्प लेकर उनकी माला बनाएं और वो माला भगवान भोलेनाथ को अर्पित करें। अपने मन की कामना कहें, शीघ्र ही आपके मन की इच्छाएं पूर्ण होती हैं। और अगर आपके जीवन में धन का अभाव है, बहुत अधिक परेशान है आप आर्थिक रूप से, कर्ज में घिरे हो, व्यापार में आपके घाटा हो रहा हो, नौकरी की प्राप्ति नहीं हो रही हो या नौकरी में आपके प्रमोशन नहीं मिल रहा हो, आज के दिन धन प्राप्ति की कामना से भगवान भोलेनाथ की पूजा आराधना कीजिए, विधिवत उनकी पूजा कीजिए, धूप दीप नैवेद्य अवश्य अर्पित करें, बिल्वपत्र अर्पित करें। इसके साथ ही अनार का रस लेकर भगवान भोलेनाथ पर अर्पित करें, यानी शिवलिंग का अभिषेक आज आपको अनार के रस से करना है। और श्री सूक्त के तीन पाठ या तो आप वहीं खड़े होकर पढ़ लीजिए और नहीं तो आप सुन भी सकते हैं, अगर पढ़ नहीं पाते हैं तो सुन लीजिए। इतने मात्र से भी भगवान भोलेनाथ की कृपा से आपके जीवन की जो आर्थिक समस्याएं हैं वो दूर होती हैं। दोस्तों, शुक्र Pradosh के दिन भगवान भोलेनाथ का अभिषेक अगर आप शहद से करते हैं तो इससे आपको रूप और सौंदर्य की प्राप्ति होती है, आकर्षण में वृद्धि होती है, मन चाहे जीवन साथी की प्राप्ति होती है। और धन में भी किसी प्रकार की समस्या आ रही हो, जैसे धन की प्राप्ति में भी कोई बाधा आ रही हो, तो शहद का अभिषेक करने से धन प्राप्ति के रास्ते खुलते हैं। और शुक्र Pradosh के दिन पंचामृत से भगवान भोलेनाथ का अभिषेक करने से समस्त कार्य सिद्ध होते हैं, समस्त मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं, सुख समृद्धि, संतान सौभाग्य, हर प्रकार की कामना आपकी पूर्ण हो जाती है पंचामृत से अभिषेक करने से। दूध, दही, घी, शहद, शक्कर, ये पांचों चीजें मिलाकर या अलग अलग आप भगवान भोलेनाथ का अभिषेक करें। इन चीजों से बिल्वपत्र अर्पित करें। हर बिल्वपत्र पर अगर आप ओम नमः शिवाय लिखते हैं या फिर राम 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 लिखते हैं और उसके बाद भगवान भोलेनाथ को एक एक बिल्वपत्र समर्पित करते हैं मंत्रों के साथ, चाहे ओम नमः शिवाय मंत्र के साथ या महामृत्युंजय मंत्र के साथ या ओम गौरी शंकराय नमः इस मंत्र के साथ, अगर आप भगवान भोलेनाथ की पूजा आराधना करते हैं, अभिषेक करते हैं, तो इतने मात्र से ही आपके जीवन की समस्त बाधाएं दूर हो जाती हैं। तो आज आप व्रत करते हैं, अत्यंत ही श्रेष्ठ है। जो भक्त व्रत नहीं कर पाते हैं वो भी शाम के समय संध्या काल में भगवान शिव की पूजा आराधना जरूर करें, माता पार्वती की पूजा आराधना जरूर करें। आज के दिन शिव शक्ति की आराधना करने से जीवन की समस्त बाधाएं दूर होती हैं, समस्त प्रकार के पाप नष्ट होते हैं, ग्रह दोषों से मुक्ति मिलती है। किसी भी प्रकार का अशुभ ग्रह दोष का प्रभाव आपके जीवन में हो जिसकी वजह से परेशानियां बनी हुई हैं, आज के दिन भगवान भोलेनाथ की आराधना करने मात्र से ही समस्त बाधाएं दूर होती हैं। दोस्तों, साल दो हज़ार इक्कीस का ये अंतिम Pradosh व्रत है। भगवान भोलेनाथ की प्रार्थना करें, आराधना करें, जिससे कि आने वाला वर्ष सुखमय हो, आने वाले वर्ष में आपकी समस्त मनोकामनाएं पूर्ण हो। मेरी तरफ से आप सभी को नव वर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो आशा करती हूँ आज की वीडियो से आपको लाभ अवश्य होगा। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएगी। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।